चलिए दोस्तों, लेके आ गया हूँ आपके लिए INDUS VALLEY CIVILIZATION यानी कि सिंधु घाटी सभ्यता के कुछ और रोचक तथ्य, जिसका ट्रेलर मैंने वेडनेसडे को पोस्ट किया था। अगर आपने नहीं देखा नहीं देखा तो कोई बात नहीं, ऊपर सजेशन में आपको वो इसका लिंक मिल जाएगा। तो बिना वक्त ज़ाया किए, अगर आपने पार्ट वन देखा है, वो भी नहीं देखा तो उसका भी लिंक ऊपर सजेशन में मिल जाएगा, अभी देखिए। तो फिर बिना वक्त ज़ाया किए, अगर आपने देख लिया है पार्ट वन ट्रेलर, सब देख लिया है, तो शुरू करें INDUS VALLEY CIVILIZATION के कुछ बहुत ही रोचक तथ्य जो आपको शायद नहीं मालूम होगा, और एक तो ऐसा है जो कहीं भी आपको नहीं मिलेगा। चलिए फिर शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है लव, आप देख रहे हैं the history TV. चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। INDUS VALLEY CIVILIZATION थोड़ा तेज तो नहीं हो रहा? चलिए आराम से, स्लोली स्लोली आराम से बात करते हैं, स्लोली स्लोली बात करते हैं। चलिए, INDUS VALLEY CIVILIZATION दोस्तों पढ़ा है ना अभी, पार्ट वन में बताया था सारा। हम्म उसमें INDUS VALLEY CIVILIZATION के मैंने कुछ जनरल पॉइंट्स डिस्कस किए थे और मुझे आपकी तरफ से काफ़ी पॉजिटिव फीडबैक आया, उसके लिए हाथ जोड़ के आप सभी का धन्यवाद। तो फिर अब आते हैं पार्ट टू पे। तो आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए लेटेस्ट history वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। चलिए फिर अब पांच फैक्ट्स बताऊंगा, गिनती के पांच फैक्ट्स, ओनली फाइव फैक्ट्स, ठीक है। तो फिर करते हैं पहला फैक्ट शुरू। Fact number one, Indus Valley Civilization या सिंधु घाटी सभ्यता दुनिया की सबसे बड़ी सभ्यता थी। सबसे बड़ी में से एक नहीं थी, सबसे बड़ी यही थी। बारह लाख साठ हजार स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में, के क्षेत्रफल में फैली हुई ये सभ्यता दुनिया की सबसे बड़ी सभ्यता थी। उस वक्त दुनिया में मेन चार सभ्यता थी और वो चार के नाम चाइना में, चीन में जिसे हम कहते हैं हुआंग हो वैली, ठीक है, Huang Ho H U A N G H O, Huang Ho valley China में थी। उसके बाद नाइल वैली इजिप्ट में थी, बहुत मशहूर है ये। और उसके बाद मेसोपोटामिया जो बहुत सबसे ज़्यादा मशहूर है वो थी। पर जो चौथी थी INDUS VALLEY CIVILIZATION, वो सबसे अलग थी और सबसे बड़ी है। थी नहीं है, अलग है, बड़ी है।
तो इतना एरिया आज के अगर हम पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान को भी मिला दें तो भी इतना एरिया नहीं बनता। इसके मैं कहता हूँ चलिए ईस्ट से गागड़ हाकड़ा वैली, मतलब सरस्वती नदी इसके ईस्ट में थी। गागड़ हाकड़ा वैली रिवर वैली है जो, वो सरस्वती नदी है, मतलब उसको उसकी ट्रिब्यूटरी है। उसके बाद इसके जो वेस्ट में है वो आता है मकरन कोस्ट बलूचिस्तान में। बलूचिस्तान पिछली वीडियो में जिक्र किया था। अब ऊपर चलें, चलिए नॉर्थ वेस्ट में आता है इसके क्या आता है आप बताइए, अफ़गानिस्तान जी। और साउथ में आता है इसके दायमाबाद जो कि है महाराष्ट्र में। अब आगे चले, आगे आगे आगे, हम्म बारह हज़ार सॉरी बारह लाख साठ हज़ार स्क्वायर किलोमीटर का एरिया था, ठीक है। अब फैक्ट नंबर वन बस इतना ही है। Fact number two, Indus valley civilization में हमें वन थाउजेंड फिफ्टी सिक्स सिटीज़ मिली हैं। वन थाउजेंड फिफ्टी सिक्स, कमाल है ना। उस ज़माने में भी इतनी सिटीज़ कैसे हो सकती थी। पर अभी भी और इस पर खोज चल रही है, हो सकता है हमें और सिटीज़ मिल जाए, पर मेन यही थी सिटीज़। मतलब कि मेन में हम कहें तो वन थाउजेंड फिफ्टी सिक्स सिटीज़ अभी हैं और हो सकती हैं। और इसमें से जो ज़्यादातर थे, मतलब जो मेन है, मोहनजोदारो है, ढोलावीरा है, ये सब मेन जो सिटीज़ हैं उनमें से कुछ हड़प्पा मेन सिटी थी, ये सब कुछ मेन सिटीज़ हैं। फैक्ट नंबर टू भी इतना ही है। फैक्ट नंबर थ्री पे आते हैं। फैक्ट नंबर थ्री कहता है कि INDUS VALLEY CIVILIZATION की कुल जनसंख्या पचास लाख थी। आपको क्या लगता है पचास लाख होगी? नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। पचास लाख मुझे नहीं लगता होगी, क्योंकि वन थाउजेंड फिफ्टी सिक्स सिटीज़ मिली है हमें, तो अगर सिटीज़ के क्राइटेरिया से देखें तो पचास लाख बहुत थोड़ी पॉपुलेशन उसके हिसाब से, मुझे नहीं लगता। बाकी आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में बताइए। चलिए बताइए, जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए। और वीडियो देख रहे हैं, वीडियो को लाइक किया आपने, जल्दी से जोर से लाइक बटन दबा दीजिए। चलिए फिर अगले फैक्ट पे आए। अगला फैक्ट कहता है कि जो फैक्ट नंबर फोर है वो क्या कहता है। Fact number four, fact number four क्या कहता है? नहीं, थ्री मैंने बताया नहीं आपको। फैक्ट नंबर थ्री पे आते हैं। फैक्ट नंबर थ्री कहता है कि जो INDUS VALLEY CIVILIZATION थी उसकी पचास लाख जनसंख्या थी, वो मैंने आपको बता दिया। उसके आगे फैक्ट बताना भूल गया। आर्टिसंस और ट्रेडर्स थे ज़्यादा। आर्टिसंस मतलब जो कोई चीज़ डिज़ाइन करते हैं उसको बनाते हैं, जैसे कोई लोहे के हथियार बनाता है, कोई कुछ बनाता है, कोई कुछ बनाता है, कोई कुछ बनाता है, बहुत कुछ बनाते हैं। लगा लीजिए आज के मैन्युफैक्चरर्स, वही आर्टिसंस मेनली तब थे।
और अगले आते हैं ट्रेडर्स, व्यापारी, सर्विस सेक्टर में आते हैं। आज हम कह रहे हैं सर्विस सेक्टर, सर्विस सेक्टर पे जोर दो, तब पहले ही दे चुके थे। क्यों सर्विस सेक्टर में इतने लोग थे? सर्विस सेक्टर में इसलिए सबसे ज़्यादा लोग थे, मतलब सर्विस सेक्टर व्यापार में, ट्रेडिंग में सबसे ज़्यादा लोग इसलिए थे क्योंकि उस वक्त इंडिया सबसे फर्टाइल लैंड मानी जाती थी, सोने की चिड़िया कहा जाता था भारत को, क्योंकि भारत की ज़मीन सोना उगलती। सोने का मतलब ये नहीं है कि असली वाला गोल्ड, वो भी था, पर इसकी मिट्टी बहुत उपजाऊ थी, इतनी उपजाऊ पूरी दुनिया में कहीं मिट्टी नहीं थी, इसलिए फसल बहुत ज़्यादा हो रही थी। इतनी फसल हो रही थी कि हमारे अंदर के नीड्स को फुलफिल करने के लिए बहुत थी। तो हमने क्या सोचा, चलिए एक्सपोर्ट करते हैं और पैसा कमाते हैं। तो यहाँ से एक्सपोर्ट की कहानी शुरू होती है। एक फैक्ट बताता हूँ, इसके रिलेटेड मत समझिएगा। जो हम कहते हैं ना रेशमी कपड़ा, रेशम का कपड़ा है, पहले इंडिया में तो बहुत ज़्यादा होता था, बांग्लादेश में मेन था। चलिए बांग्लादेश तब भारत का हिस्सा था, तो वो कैसे करते थे, बहुत इंटरेस्टिंग है कि मतलब एक तकड़ी होती है ना, वेइंग स्केल, उस पर एक साइड पे रखते थे उसका कपड़ा, रेशम का कपड़ा, दूसरी साइड पे क्या रखते थे, मतलब सोना, उतना सोना दो उतना रेशम का कपड़ा लो, मतलब दोनों का वेट इक्वल जब होगा तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिटेबल था ये ट्रेडिंग। और एक और फैक्ट बताता हूँ, जो अरब ट्रेडर्स थे, इससे मत कनेक्ट करिएगा, बार बार कह रहा हूँ, अरब ट्रेडर्स जो थे वो साउथ में जाते थे स्पाइसेस लेने। स्पाइसेस में मेन काली मिर्च जिसे हम ब्लैक पेपर कहते हैं वो लेते थे वो, और उसको ब्लैक गोल्ड कहा जाता था यूरोप में। क्यों कहते थे? क्योंकि उसकी कीमत बहुत ज़्यादा थी। अब ये सोचिए, कहते थे कि हम तीन शिप्स लेके जा रहे हैं, तो सब समुद्री डाकू बहुत होते थे, तो समुद्री डाकू क्या करते थे, लूट लेते थे शिप्स को, ले लेते थे। उन्हें पता है ब्लैक पेपर की कीमत बहुत ज़्यादा है। तो वो कहते थे अगर एक भी हमारी शिप पहुंच जाए, तीन में से एक ही शिप पहुंच जाए, तो हमें इतना प्रॉफिट होगा कि हमारी सात पुश्तें आराम से खाना खाएंगी, बैठ के अच्छे से पूरी रॉयल लाइफ जिएंगी, ये कहते थे वो। चलिए इन सब बातों को रखते हैं साइड पे, अगले फैक्ट पे आते हैं, फैक्ट नंबर फोर पे। और फैक्ट नंबर फोर के अनुसार ये कहते हैं कि मतलब ये आर्कियोलॉजिस्ट को भी, भी पूरी तरह नहीं पता कि वो क्या कहते हैं। फैक्ट नंबर फोर पे चलिए आते हैं। फैक्ट नंबर फोर कहते हैं कि ज़्यादातर लोग जो थे विलेज में रहते थे। अब उन्हें विलेज तो इतने मिले नहीं, क्योंकि वो कहते हैं विलेज डिस्ट्रक्टेबल मटेरियल जैसे कि मड वगैरह के बने थे कि वो डिस्ट्रक्ट हो सकते थे, इसलिए हमें मिले नहीं। पर सच इसमें थोड़ा छुपा लगता है। एक हज़ार छप्पन सिटीज़, एक जगह कह रहे हैं एक हज़ार छप्पन सिटीज़ और पचास लाख की पॉपुलेशन।
अब दूसरी साइड पे क्या कहते हैं आर्कियोलॉजिस्ट कि ज़्यादातर पॉपुलेशन विलेज में रहती थी, तो फिर सिटीज़ किस चीज़ की हुई? सिटी में रहता ही कौन था फिर? सिटी और गांव में क्या फ़र्क? और आज के पाकिस्तान अफ़गानिस्तान को भी मिला ले तो भी इतना बड़ी INDUS VALLEY CIVILIZATION जितनी जगह नहीं बनती जितनी तब थी। चलिए जो फैक्ट था वो बता दिया है, अब आगे आप सोचिए और नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए आपका इस फैक्ट नंबर थ्री और फोर के बारे में क्या विचार है, जल्दी से बताइए। अब फैक्ट नंबर फाइव पे आते हैं। फैक्ट नंबर फाइव क्या कहता है? फैक्ट नंबर फाइव में आर्कियोलॉजिस्ट कंफ्यूज है INDUS VALLEY CIVILIZATION के नाम के बारे में। जी दोस्तों, जिस नाम से हम पुकारते हैं वो अभी नहीं पुकारते INDUS VALLEY CIVILIZATION, वो कहते हैं INDUS VALLEY CIVILIZATION नहीं कहना। क्यों नहीं कहना? आप भी कहें हमने इतनी मुश्किल से याद किया मतलब INDUS VALLEY CIVILIZATION के बारे में ये वो क्या क्या पता नहीं क्या क्या, पर अब वो कहते हैं INDUS VALLEY CIVILIZATION अब नहीं कहेंगे, अब कहते हैं इंडस सरस्वती सिविलाइजेशन का या घाघर हाकड़ा सिविलाइजेशन का। पर अब जो मेन है वो इंडस सरस्वती जो सिविलाइजेशन है वो मेन आता है। क्यों आता है? क्योंकि इंडस वैली सिविलाइजेशन जो है उसके मतलब जो इंडस नदी के किनारे पे इसकी सौ साइट्स मिली, हंड्रेड साइट्स। पर सरस्वती मतलब घाघर हाकरा रिवर जो है उसके किनारे इसकी पाँच सौ साइट्स मिली हैं, पाँच सौ, लिटरली ग्रेट। तो वो कहते हैं अब फिर पहले तो कहते थे घाघर हाकरा का पाँच सौ सौ नहीं, पर अब कहते हैं चलिए इंडस सरस्वती कह लेते हैं। क्यों इंडस सरस्वती कह देते हैं? क्योंकि इंडस में भी सौ मिली है, वहाँ भी पाँच सौ मिली है, तो ये कोई छोटे नंबर नहीं है। तो फिर इसलिए इंडस सरस्वती सिविलाइजेशन कही अब इसे। मैंने टाइटल तो इंडस वैली सिविलाइजेशन का डाला है क्योंकि मोस्टली अब ज़्यादा लोगों को इसके बारे में नहीं पता, पर अब तो पता चल गया आपको, ठीक है। तो Indus Saraswati civilization, Harappa civilization इसलिए क्योंकि हड़प्पा पहली सिटी थी जहां इसको एक्सकावेट किया गया था। तो ये तो हो गए मेन पांच फैक्ट्स। अब आते हैं एक बहुत ही रोचक फैक्ट के बारे में जो कि जोड़ता है इंडस वैली को महाभारत यानी कि द्वापर युग को कलयुग के साथ, जो एक कॉमन पॉइंट था। क्या कॉमन पॉइंट था? अब जो धोलावीरा है मेन, उसे कहते हैं सिटी ऑफ डेड, मतलब उसका मतलब जो है सिंधी में गुजराती में सिटी ऑफ डेड है। अब सिटी ऑफ डेड क्यों? कि वहाँ बहुत सारे स्केलेटन्स मिले हैं, बहुत ही ज़्यादा, करीब तेरह लाख से भी ज़्यादा स्केलेटन्स वहाँ मिले हैं।
तो ये कोई छोटा नंबर नहीं है। और स्केलेटन सबसे दुनिया में पुराना है, पाँच हज़ार साल का स्केलेटन मिला है, वो भी एकदम सही कंडीशन में। ये नहीं कि उस पर जैसे मम्मी में कॉफ़ी मम्मी बनाते हैं, ममीफिकेशन भी उसकी नहीं हुई, ऐसे डायरेक्ट क्यों? तो अब आर्कियोलॉजिस्ट हैरान पड़ गए, क्यों हुआ ऐसा, क्यों क्यों एक पाँच हज़ार साल पुराना हड्डियों का कंकाल आज भी वैसे इंटैक्ट पड़ा हुआ है। तो उन्होंने इस पर काफ़ी खोज की और उन्हें पता चला कि इसमें रेडियो एक्टिविटी कुछ मिली, मतलब कुछ न्यूक्लियस के छेड़खानी, मतलब न्यूक्लियर वेपन के रिलेटेड कुछ मिला है इन्हें, ठीक है ना, समझ रहे, परमाणु बम के रिलेटेड कुछ मिला है। तो फिर उन्होंने देखा कि अब जहाँ परमाणु रेडिएशन होती है वहाँ कोई कीड़ा मकोड़ा उसको नहीं खाता, क्योंकि उन्हें पहले ही पता चल रहा था कि इसमें रेडियो एक्टिविटी है, इसके पास भी नहीं जाते, ना कोई जानवर ना कोई कीड़ा मकोड़ा। तो इसलिए उनके मतलब डिकम्पोज भी नहीं हुआ, इसलिए उनके शरीर आज तक ऐसे ही पड़े हैं। अब अब चलते हैं हम कुरुक्षेत्र की ओर, जहाँ हुआ था धर्म युद्ध महाभारत का। वहाँ क्या है, वहाँ की जब मिट्टी में मतलब हमें जो है हमारे आर्कियोलॉजिस्ट उनको मिले हैं ग्रीन ग्लास। ग्रीन ग्लास एक टाइप का मतलब ग्लास कह सकते हैं, पर बेसिकली ग्लास नहीं होता। वो तब बनता है जब मिट्टी पे कोई परमाणु बम गिरा हो, मतलब उसके न्यूक्लियस एटम से छेड़खानी हो। जैसा आप जानते हैं सारी दुनिया एटम से बनी है, तो उसके एटम के न्यूक्लियस के साथ कुछ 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 छेड़खानी, तो उससे ग्रीन ग्लास की फॉर्मेशन होती है। अब वापस इंडस वैली पर चलें, धोलावीरा पे चलते हैं। अब वहाँ क्या है, जहाँ हमें वो स्केलेटन्स मिले वहाँ एक पत्थर मिले हैं कुछ, मतलब वो अननेचुरल तरीके से जुड़े हुए हैं। ये भी तभी होता है जब कोई न्यूक्लियर वेपन हो, न्यूक्लियर से छेड़खानी हो, बॉन्ड मतलब बहुत गर्म हो, तो वो बॉन्ड जुड़ जाते हैं उन दोनों पत्थरों के और वो जुड़ जाते हैं, मतलब अननेचुरल तरीके से जुड़े हुए हैं। समझ आई आ रही है ना आपको समझ? अगर नहीं आ रही तो नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। आप कमेंट नहीं करते, कमेंट करिए, मुझे पता चलेगा कि आपको क्या समझ नहीं आया, मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए। अगर कोई सुझाव हो तो भी बताइए, ठीक है। हाँ, अब कहाँ थे हम? हाँ, वहीं थे। अब एक और वहाँ से मैं ताल्लुक जोड़ रहा हूँ कि देखिए, महाभारत में हम जानते हैं कि सौ कौरव थे, उनकी एक बहन थी दुशला, जानते हैं। अब उसकी शादी हुई थी सिंधुराज, मतलब इंडस रिवर के आसपास जिसका किंगडम था, उसके किंग के साथ।
की विवाह हुआ था। तो विवाह हुआ मतलब सिंधु राज जयद्रथ के साथ। तो हम कह सकते हैं कि ये सिंधु घाटी है तो वो सिंधु राज, तो मतलब मस्ट भी हो सकता है कि ये जो सिंधु राज्य हो मतलब तब का, और वो INDUS VALLEY CIVILIZATION है वो बड़े राज्य का पार्ट हो। हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, हमें इतना नहीं पता, पर फिर भी जितना मुझे पता है मैं आपको बता रहा हूँ। इसलिए क्या कहूँ मैं अब आपको, history बहुत डीप है। सिर्फ जो हमने पढ़ लिया वही history नहीं है, history को बहुत अध्ययन करना पड़ता है, पल पल चीज़ें बदल जाती हैं history में। क्या हुआ था एकदम में थ्योरी बदल जाती है, तो history बहुत वाइड है। चलिए, ये थे छः फैक्ट्स जो मैं आपको बताना चाहता था। अब अब हमारा एक giveaway चल रहा है इसका, India from Curzon to Nehru and after by D D Basu. ये बुक इसलिए क्योंकि हम पढ़ते हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू एक देशभक्त थे, पर इसमें उनकी असलियत बताई गई है। तो इसका giveaway चल रहा है। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है giveaway में पार्टिसिपेट करने के लिए। पहला, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है, the history T V को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक बटन दबाइए और कमेंट कीजिए, ठीक है, उसका स्क्रीनशॉट खींच लीजिए और फिर शेयर करने का स्क्रीनशॉट खींच लीजिए, ठीक है। अब उसको मेरे इंस्टाग्राम आईडी पे भेज दीजिए, ठीक है। मैं इंस्टाग्राम आईडी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ मुझे सेंड कर दीजिए, ठीक है। अब उसके बाद क्या करना है आपको, अगर आपकी इंस्टाग्राम आईडी है, मतलब नहीं है तो बना लीजिए, अगर है तो आपको एक पोस्ट डालनी होगी जिसमें आप इस चैनल के बारे में बताएंगे, मतलब इसका एक लिंक डिस्क्रिप्शन में दें, चैनल का लिंक देंगे आप अपने एक पोस्ट में। सिंपल सा टास्क है, कोई बड़ा टास्क नहीं है। फिर उसका स्क्रीनशॉट की उसमें मुझे टैग कर लीजिएगा, उसमें मुझे इंस्टाग्राम पे टैग कर लीजिएगा और वो पोस्ट अपने चैनल पे डाल दीजिएगा, मतलब चैनल पे मतलब अपनी आईडी पे डाल दीजिए और उसे उसका भी स्क्रीनशॉट मुझे भेज दीजिएगा और हमारे उस लकी विजेता को मिलेगी India from Curzon to Nehru and after. बहुत अच्छी बुक है, एक बार पढ़ के ज़रूर देखिएगा। कोई बात नहीं, अगर आप नहीं पार्टिसिपेट करना चाहते कंटेस्ट में तो मैं आपको वैसी बुक खरीदने का लिंक आपको दे दूंगा, ठीक है। बुक खरीदने का मैं आपको लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वैसे पार्टिसिपेट किया करिए ऐसे giveaway कंटेस्ट में, क्योंकि मुझे अच्छा लगता है कि मैं देखूं कि मतलब वाकई लोग इंडिया की ट्रू history जानने में दिलचस्पी रखते हैं या नहीं। तो ये बुक है giveaway के लिए, India from Curzon to Nehru and after. ज़रूर giveaway में पार्टिसिपेट कीजिए, मुझे अच्छा लगता है।
चलिए फिर आप giveaway में पार्टिसिपेट कीजिए। चलिए दोस्तों, फिलहाल वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो कल आ रही है, तो हमारे साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए, कमेंट कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए हर हफ्ते ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूँ। फिलहाल वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, तहे दिल से धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।